Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। अगर आप लोग बीए में हैं या बीएससी में हैं, 3rd year में पहुंच चुके हैं और आप 5th semester में हैं, चूँकि 3rd year में जब आप पहुंचते हैं, नवीनतम एजुकेशन पॉलिसी जो आई है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो आई है 2020 वाली, उसके अकॉर्डिंग सेमेस्टर टाइप की परीक्षाएँ सभी की होने लगी हैं। तो ऐसे में military science का भी पेपर एक प्रकार से आपका सेमेस्टर टाइप का ही हो रहा है। military science एक ऐसा विषय है या जिसको आप बोलते हैं defence and strategic studies, ठीक है। तो ये इसी को sainya vigyan हिंदी में बोला जाता है या एक प्रकार से पहले military science इसको बोला जाता था, ठीक है। तो इसी ये एक विषय है military science, sainya vigyan जिसको आप कहते हैं। तो इसमें भी एक प्रकार से जब आप 5th semester में पहुंचते हैं तो आपको दो पेपर पढ़ना पड़ता है, ठीक है। अच्छा, जब defence स्टडीज़ की बात होती है तो ये बीएससी में भी आपको ये सब्जेक्ट मिलेगा और बीए में भी मिलेगा। तो जो चीज़ बीए में पढ़नी है वही बीएससी में पढ़नी। तो अगर आप बीएससी से एक प्रकार से sainya vigyan लिए हैं, military science लिया है, defence and strategic studies आपके विषय है आपका, खास करके अगर आप बीएससी में हैं तो भी और बीए में हैं तो भी, दोनों का सिलेबस यही है। और 5th semester में दो पेपर आपको देने होंगे, यानी दो पेपर आपके होंगे, ठीक है। सेंटर जहाँ पर आपका जाएगा वहाँ पर दो पेपर आपके होंगे, बाकी प्रैक्टिकल वगैरह होगा आपका, ठीक है। तो वो आपके कॉलेज में ही होगा। तो Paper-1 की अगर हम बात करें तो उसमें आपको इंडियन defence मैकेनिज्म के बारे में आपको पढ़ना है, Paper-1 थियरी, ठीक है। और प्रैक्टिकल के एक पेपर प्रैक्टिकल का भी होगा आपका, जिसमें प्रोजेक्ट प्रैक्टिकल दोनों शामिल होंगे, ठीक है। 3rd year की मैं बात कर रहा हूँ, सेमेस्टर 5, जिसमें आपको पढ़ना है defence and strategic studies, ये आपका सब्जेक्ट है, ठीक है। कोर्स टाइटल यानी आपको पढ़ना क्या है, इंडियन defence मैकेनिज्म के बारे में। इंडियन defence मैकेनिज्म को हिंदी में बोलते हैं भारतीय रक्षा तंत्र। क्या बोलते हैं भैया? भारतीय रक्षा तंत्र। लिख लीजिए, सभी लोग लिखेंगे भारतीय रक्षा तंत्र। ये आपके Paper-1 में आपको पढ़ना है। और इसके अलावा अगर मैं Paper-2 की बात कर दूं इसी समय, तो Paper-2 का सिलेबस मैं जल्द ही डिस्कस कर दूंगा, लेकिन आज हम Paper-1 के सिलेबस के बारे में डिस्कस करेंगे। Paper-2 में आपको पढ़ना है नेशनल सिक्योरिटी ऑफ इंडिया। यहाँ पर आप देखिए कोर्स टाइटल में क्या आपको देखना है, नेशनल सिक्योरिटी ऑफ इंडिया, मतलब कि इसको हिंदी में क्या बोलेंगे, इसको हिंदी में बोलेंगे भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा। क्या बोलेंगे? भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा, भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा। लिख लीजिएगा, Paper-2 का ये नाम है, राष्ट्रीय सुरक्षा। तो ये दोनों पेपर हम लोगों को पढ़ना है, इसके बारे में हम आपको विस्तार से समझाएंगे। Model paper chapter wise video भी आपको देने का प्रयास रहेगा, तो चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। अच्छा, प्रैक्टिकल की अगर बात की जाए तो Paper-3 में आपको प्रैक्टिकल देना होगा, बी ए बी एस सी सभी में प्रैक्टिकल होगा, ठीक है। और प्रैक्टिकल में आपको बता दूं क्या पढ़ना है, आपको पढ़ना है मिलिट्री यूज़। क्या पढ़ना है भाई, आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रहा होगा कोर्स टाइटल में, Military use of electromagnetic spectrum press clipping tour, ठीक है। तो ये आपको पढ़ना है खास करके प्रैक्टिकल में, ठीक है। तो ये प्रैक्टिकल आपके कॉलेज में ही संपन्न होगा, बाकी जो हैं आपके ये आपकी परीक्षा होगी इसकी, ठीक है, Paper-1 और पेपर 2 की। अब आइए Paper-1 में हमको यानी कि खास करके इंडियन defence मैकेनिज्म में हमको पढ़ना क्या क्या है। क्रेडिट है 4, ठीक है, और कोर कंपलसरी सब्जेक्ट है, इलेक्टिव सब्जेक्ट भी हो सकता है ये, ठीक है। 25 प्लस 75, यानी कि एक प्रकार से 25 नंबर आपको जो आपका एक प्रकार से वाइबा और जो असाइनमेंट वगैरह होगा इसका उससे मिलेगा, और 75 नंबर आपका पेपर होगा, ठीक है। मिनिमम पासिंग मार्क्स जो है वो 33 ही परसेंट ही है, मतलब 25 75 दोनों को मिलाएंगे तो 100% हो जाएगा। 100 में से आपको 33 नंबर लाना यहाँ पर ज़रूरी है, तभी आपको पास किया जाएगा। अब यहाँ पर देखते हैं कि हमको पढ़ना क्या-क्या है, ठीक है। यूनिट 1 अर्थात इकाई एक, इकाई एक में आपको पढ़ना है इंट्रोडक्शन एंड defence, defence मतलब कि differences between army, military and defence forces. आपको यहाँ पर सबसे पहले परिचय समझना है, किसका परिचय और अंतर, परिचय और यहाँ पर अंतर की बात की जा रही है। डिफरेंस बिटवीन किसके किसके बीच में, आर्मी एंड मिलिट्री के बीच में, और defence फोर्सेस के बारे में आपको जानना है, मतलब कि सेना और सैनिक क्या होते हैं, सेना का परिचय, सैनिक का परिचय और दोनों में अंतर क्या होता है। इसके अलावा defence फोर्सेस मतलब रक्षा बल बोलते हैं हिंदी में इसको, defence फोर्सेस को क्या बोलेंगे भाई हिंदी में, रक्षा बल बोलते हैं, ठीक है। ये बात आप ध्यान, रक्षा बल, तो ये हम लोगों को पढ़ना defence फोर्सेस के बारे में, रक्षा बल किसे कहते हैं, क्या होता है, इसके बारे में हम पूरा जानेंगे। मिलिट्री किसे कहते हैं, आर्मी किसे कहते हैं, इन दोनों को हम समझेंगे और इन दोनों के बीच में क्या अंतर होता है इसको भी हम जानेंगे, ठीक है। इसके बाद में ये तो हो गया चैप्टर नंबर 1 यूनिट में, और इसके बाद में आपको अगला पॉइंट इसमें यूनिट 1 के अंतर्गत ही पढ़ना है, second line defence. Second line defence का मतलब होता है दूसरी पंक्ति की रक्षा। किसकी? दूसरी पंक्ति की रक्षा। दूसरी पंक्ति की रक्षा में खास करके आप देखेंगे इंट्रोडक्शन टू पार्लिया मतलब कि paramilitary forces in brief. Paramilitary जो फोर्सेस है, पैरामिलिट्री मतलब होता है अर्धसैनिक, अर्धसैनिक बल, ठीक है। पैरामिलिट्री फोर्सेस मतलब क्या हो गया, अर्धसैनिक बल, जिसको आप ऐसे लिखते हैं अर्धसैनिक बल, ठीक है। अर्धसैनिक पैरामिलिट्री फोर्सेस का मतलब होता है अर्धसैनिक बल, ठीक है। समझ में आ रही चीज़ें। तो ये अर्धसैनिक बल जो होते हैं उनका हमको एक प्रकार से उनका इंट्रोडक्शन समझना है, पैरामिलिट्री जो फोर्सेस हैं उनके परिचय समझना, मतलब उनके बारे में हमको जानना है और साथ ही साथ मतलब उनका संक्षिप्त परिचय हम लोगों को देखना है, ठीक है।
इसके बाद में यूनिट टू में हम लोग प्रवेश करेंगे। यूनिट टू में हमको क्या पढ़ना है, द इंडियन defence फोर्सेस के बारे में। इंडियन defence फोर्सेस में यानी कि भारत के जो जो रक्षा संस्थान है, खास करके भारतीय रक्षा बल जो है उनके बारे में। इंडियन defence फोर्सेस का मतलब होता है भारतीय रक्षा बल। भारतीय रक्षा बलों में हम लोग rank structure of the three services, जो तीनों सेनाएं हैं खास करके, सॉरी हाँ तीनों तीनों सेनाएं जो हैं खास करके थल सेना, जल सेना और वायु सेना, इन सब तीनों सेनाओं की रैंक संरचना देखेंगे, रैंक स्ट्रक्चर देखेंगे, ठीक है, क्या होता है इसके बारे में जाना जाएगा। फिर इसके बाद में हम लोग चर्चा करेंगे किसके बारे में, recruitment method for defence services, यानी कि जो रक्षा सेवाओं के लिए जो भर्ती के तरीके होते हैं उस तरीकों के बारे में हम लोग जानेंगे, मेथड जानेंगे defence सर्विसेज में एक प्रकार से भर्ती होने के, उसको हम लोग जानेंगे। इसके बाद में हम लोग क्या पढ़ेंगे, importance training institution of the three services, मतलब तीनों सेनाओं के जो महत्वपूर्ण प्रशिक्षण संस्थान हैं, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस हैं जो थ्री सर्विसेज मतलब जल सेना के, थल सेना के और वायु सेना के, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट जो प्रशिक्षण यानी ट्रेनिंग के जो संस्थान हैं, प्रशिक्षण संस्थान हैं, उनके बारे में हम लोगों को पढ़ना है। इसके बाद में इकाई नंबर तीन में हम प्रवेश करेंगे। इकाई नंबर तीन में हम लोगों को पढ़ना है higher defence organisations of India. Higher defence organisation of India को हिंदी में क्या बोलेंगे, भारत के उच्च रक्षा संगठन। तो हायर माने होता है उच्च, defence माने होता है रक्षा, ऑर्गेनाइजेशंस का मतलब होता है संगठन, ठीक है। और आगे क्या लिखा हुआ है, ऑफ इंडिया मतलब भारत के, तो भारत के उच्च रक्षा संगठन के बारे में जानेंगे। अच्छा, उसमें पहली चीज़ हम लोग power of the president of India in relation of defence, खास करके भारत के प्रधानमंत्री सॉरी भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में जानेंगे, जो शक्तियां रक्षा से रिलेटेड हैं, रक्षा से संबंधित है, यानी कि रक्षा के संबंध में भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में हम लोगों को पढ़ना है। इसमें दूसरा पॉइंट हम लोगों को पढ़ना है इकाई नंबर तीन में क्या पढ़ना है, role and function of military defences, मतलब military defence, मतलब रोल मतलब होता है भूमिका, रोल मतलब क्या होता है भैया, भूमिका, किसकी भूमिका, भूमिका और फंक्शन माने होता है कार्य, ठीक है। तो भूमिका और कार्य हमको समझ लेना मिलिट्री ऑफ defence, मतलब कि आपसे कह रहा है कि रक्षा प्रश्न क्या पूछा गया, मतलब ये आपका क्या पढ़ना है आपको, रक्षा मंत्रालय की भूमिका और रक्षा मंत्रालय का जो कार्य होता है, खास करके रोल यानी भूमिका और फंक्शन किसका, मिलिट-, ministry of defence, ministry of defence यानी रक्षा मंत्रालय जो है इसको बोलते हैं हिंदी में। मिनिस्ट्री ऑफ defence को क्या बोलेंगे, रक्षा मंत्रालय। तो जो रक्षा मंत्रालय है उसके बारे में हम जानेंगे, रक्षा मंत्रालय की क्या भूमिका होती है और क्या कार्य होते हैं, ये हम समझेंगे। इसके बाद में इकाई तीन में ही तीसरे चैप्टर में हम लोग देखेंगे composition and function of defence community, मतलब कि कमेटी, कमिटीज जैसे oblique N S C. N S C का मतलब क्या होता है, एन एस सी का फुल फॉर्म होता है नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद, ये तो उसी को बोलते हैं एक प्रकार से N S C short form में। तो रक्षा समितियां जो हैं उनके बारे में हम लोग जानने का प्रयास करेंगे, ठीक है। कंपोजिशन मतलब उनकी स्थिति और उनके कार्य के बारे में हम जानेंगे। इसके बाद में हम लोग पढ़ेंगे अगला चैप्टर इसी में इकाई तीन में क्या पढ़ेंगे, chief of staff and joint service organisation. इसमें हम पढ़ेंगे चीफ ऑफ स्टाफ के बारे में एंड ज्वाइंट सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, जिसको आप बोलते हैं संयुक्त सेवा संगठन। ज्वाइंट सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को बोलते हैं क्या, संयुक्त सेवा संगठन। तो संयुक्त सेवा संगठन एंड चीफ ऑफ स्टाफ के बारे में हम चर्चा करेंगे। इकाई नंबर फोर में हम आएंगे। इकाई नंबर फोर में हमको पढ़ना है आर्मी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। आर्मी ऑर्गेनाइजेशन की अगर बात की जाए तो आर्मी ऑर्गेनाइजेशन को हिंदी में बोलेंगे सेवा संगठन। क्या बोलते हैं भैया, इसको बोलते हैं सेवा संगठन। लिख लीजिएगा सभी लोग। तो जो मैं हिंदी में बताता हुआ चलता हूँ ये आप लोग जो है नोट डाउन करते हुए चलिएगा, ओके। तो आर्मी ऑर्गेनाइजेशन को क्या बोलेंगे, आर्मी ऑर्गेनाइजेशन को बोलेंगे सेवा संगठन, ठीक है। अब इसमें हमको पहला ऑर्गेनाइजेशन में क्या पढ़ना है, आर्मी ऑर्गेनाइजेशन में हमको ऑर्गेनाइजेशन ऑफ आर्मी हेडक्वार्टर्स, मतलब जो सेना के खास करके मुख्यालय हैं उनका संगठन हम लोग देखेंगे, ठीक है। अब उनके संगठन में जैसे खास करके जो सी ओ ए एस है या पी एस ओ हैं उनके बारे में जानेंगे, इनकी क्या भूमिका होती है, role of C O A S यानी कि कोस जिसको आप बोलते हैं, और एंड पी एस ओज, तो इनके बारे में जानेंगे। अच्छा, सी ओ ए एस का फुल फॉर्म जानते हैं क्या होता है, इसको बोलते हैं the chief of army staff. The chief of army staff को बोलते हैं C O A S short form में, ठीक है। पी एस ओ को बोलते हैं प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर, ठीक है। क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर। समझ में आ रही चीज़ें। प्रिंसिपल माने होता है एक प्रकार से प्रधान, स्टाफ माने स्टाफ, ऑफिसर माने ऑफिसर। तो जो प्रधान ऑफिसर होता है उसके बारे उसको बोलते हैं पी एस ओज।
तो organisation of army headquarters, army headquarters के इन चीज़ों के बारे में इनकी क्या भूमिका होती है, यानी कि जो सेना मुख्यालय के संगठन होते हैं उनकी क्या भूमिका होती है उसके बारे में जानेंगे। इसके बाद में statistics and field formation of Indian army, Indian army की बात की जाए तो भारतीय सेना बोलते हैं उसको, तो भारतीय सेना का स्थैतिक और क्षेत्रीय संगठन जो है उसके बारे में हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। आर्मी मतलब आर्म्स एंड सर्विसेज, और इसके अलावा हथियार जो हैं हथियारों के बारे में चर्चा करेंगे। एंड सर्विसेज मतलब एक प्रकार से जो सेवाएँ हैं उन सेवाओं के बारे में चर्चा करेंगे। तो इस प्रकार से हमको इकाई नंबर चार के बारे में पढ़ना है। इकाई पाँच में हमको क्या पढ़ना है? इकाई पाँच में आपको एयर फोर्सेस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़ना है। एयर फोर्सेस ऑर्गेनाइजेशन मतलब कि जो एक प्रकार से जो वायुसेना है, वायुसेना का जो संगठन है उसके बारे में हमको जानना है। तो वायुसेना में organisation of air forces headquarters, यानी हमको वायुसेना का मुख्यालय मतलब वायुसेना मुख्यालय के संगठन के बारे में जान लेना है, खास करके सी ए एस और पी एस ओ, ठीक है, इनकी भूमिका समझ लेना। सी ए एस को बोलते हैं chief, the chief of air service, air staff, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर ए एस सी एस का मतलब क्या होगा? चीफ एयर स्टाफ, ठीक है, ये बात यानी चीफ ऑफ एयर स्टाफ। इसके अलावा पी एस ओ का वही होगा यानी प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर। तो इन सभी के बारे में चर्चा करेंगे। इसके अलावा वायुसेना के भी हम स्टैटिक मतलब static and field formation of Indian air forces, मतलब जो भारतीय मतलब वायुसेना है उसके स्थैतिक और क्षेत्रीय संगठनों के बारे में हम लोग जानेंगे। इसके बाद में यही सेम फंडा हम लोग नेवी के बारे में समझेंगे, यानी नेवी ऑर्गेनाइजेशन का मतलब होता है नौसेना संगठन, तो नौसेना संगठन के बारे में जानेंगे। उसमें organisation of naval headquarters, naval headquarters मतलब जैसे नौसेना का जो मुख्यालय संगठन है, नौसेना मुख्यालय का संगठन, उनके बारे में जानेंगे। उसमें खास करके सी एन एस और पी एस ओज की भूमिका समझेंगे। सी एन एस का फुल फॉर्म होता है chief of, chief of naval staff, ठीक है, चीफ ऑफ नवल स्टाफ। और पी एस ओ का मतलब वही होता है यानी जो प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर होता है वो। तो इन सभी के बारे में हमको पढ़ना है ये सब, ठीक है। इसके अलावा static field and field formation of Indian navy, तो इंडियन नेवी का यानी भारतीय नौसेना का स्थितिक, स्थितिक और खास करके क्षेत्रीय जो संगठन है उन संगठनों के बारे में हमको जान लेना है। तो ये हमको पढ़ना इकाई छः में। इकाई सात में हम लोग प्रवेश करेंगे। इकाई सात में हमको क्या पढ़ना है? इकाई सात में पढ़ना है cooperation between armed forces and civil authorities, मतलब कि जो सशस्त्र बल हैं उनके और नागरिक अधिकारियों, तो सशस्त्र बलों और नागरिक अधिकारियों के बीच सहयोग के बारे में हम चर्चा करेंगे। अब इन सहयोग में कौन-कौन से सहयोग होते हैं, जैसे कि पहला सहयोग में जैसे कि हम लोगों को जो है maintenance of law and order, यानी कि कानून और व्यवस्था का रख रखाव कैसे किया जाता है, इसको हमको पढ़ना है। इसके अलावा फ्लड रिलीफ ऑर्गन मतलब कि ऑपरेशन, यानी जो बाढ़ राहत आयो अभियान है उन अभियानों के बारे में जानेंगे। इसके अलावा रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन, जो बचाव और राहत अभियान है उसके बारे में, रिलीफ माने होता है राहत, रेस्क्यू माने होता है बचाव, तो बचाव और राहत अभियान जो चलाए जाते हैं खास करके सेना के द्वारा, उसके बारे में समझेंगे, ठीक है। ये बात ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें आप यहाँ पर पढ़ेंगे, बहुत अच्छे तरीके से आपको बताने का प्रयास किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर पढ़नी है, ठीक है। इसके अलावा इकाई आठ में आपको क्या पढ़ना है, इकाई आठ में आपको पढ़ना है Indians defence cooperation with foreign countries, मतलब कि विदेशों के साथ भारत का जो रक्षा सहयोग है उस रक्षा सहयोग के बारे में हमको पढ़ना है। पहली बात तो defence डिप्लोमेसी के बारे में जानना है, जो रक्षात्मक कूटनीति है या जो रक्षा की कूटनीति है उसके बारे में पढ़ना। डिप्लोमेसी माने होता है कूटनीति, ठीक है। अगला है cooperation on capacity building and training, यानी क्षमता निर्माण और प्रशिक्षण पर सहयोग की हम बात करेंगे, ठीक है। यानी जो क्षमता निर्माण होता है, स्किल डेवलपमेंट की बात की जाए चाहे प्रशिक्षण की बात की जाए, उस पर सहयोग एक प्रकार से विदेशों से क्या है उसके बारे में चर्चा करेंगे। और इसके अलावा defence defence partnership with major powers, मतलब प्रमुख शक्तियों के साथ रक्षा साझेदारी कैसी है भारत की, तो इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो इस प्रकार से इकाई नंबर आठ में हमको ये पढ़ना है। तो इस प्रकार से आप लोग जो है इतना सिलेबस आपका है, इकाई आठ मतलब आठ इकाइयों में बटा हुआ है। कुछ विश्वविद्यालयों में क्या होता है, जैसे लखनऊ विश्वविद्यालय और दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय में जो है Paper-1 में भी दो पार्ट आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। जो शुरुआत की चार इकाई है वो Paper-1 वहाँ पर मिलेगी, ठीक है, हो सकता है ऐसा हो, और पेपर टू आपका मतलब ये पार्ट टू यहाँ से आपको कर देंगे। तो इस प्रकार से हो सकता है तीन से चार पेपर, चार पेपर हो सकते हैं, यानी कि अधिकतर विश्वविद्यालय में, लगभग सभी विश्वविद्यालय में दो पेपर होंगे आठ आठ इकाइयों वाले, लेकिन इसमें चार चार इकाइयों वाले हो सकता है कि चार पेपर भी बना सकते हैं, ठीक है, दीनदयाल उपाध्याय और लखनऊ में। तो ये सब थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। ये है आपका सिलेबस जिसके बारे में हमने चर्चा करी। अगली जो वीडियो होगी वो nation security of India, nation security sorry nation नहीं national, national security of India के बारे में हम चर्चा करेंगे, भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा के बारे में, उसके सिलेबस के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे पेपर टू के, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखिएगा। Good night, I love you, बहुत बहुत धन्यवाद।